Hello friends, welcome back to channel. So आज के इस वीडियो में हम इंडियन स्टैंडर्ड कोड जो भी यूज़ होते हैं हमारे civil engineering में उनको डिस्कस करने जा रहे हैं। सो, आज हम यहाँ पे आपको टॉप 50 IS code जो कि जनरली सभी एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं या फिर आपको एज ए civil engineer आपको याद होने चाहिए कि कौन सा कोड किस लिए यूज होता है, वो हम डिस्कस करने जा रहे हैं। So these 50 codes are very important for all your examination, for all your interviews, for your knowledge. Okay, so चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, पहला जो इंपॉर्टेंट कोड है वो है आपका I S four five six two thousand, जिसका नाम है code of practice for plain and reinforced concrete. So किसी भी रेनफोर्स्ड कंक्रीट का, जैसे कि आरसीसी डिजाइन करते हो, आरसी बिल्डिंग डिजाइन करते हो या प्लेन कंक्रीट डिजाइन करते हो या रेनफोर्स्ड कंक्रीट डिजाइन करते हो, तो उसके लिए जो कोड होता है वो होता है आपका I S four five six two thousand. Next जो कोड है वो है आपका I S eight seventy five. Okay, so I S eight seventy five कहता है कि code of practice for design loads other than earthquake for buildings and structures. So किसी भी स्ट्रक्चर्स को डिजाइन करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, हमको उस स्ट्रक्चर पे आने वाले लोड को हम जानते हैं, उस लोड को हम अप्लाई करते हैं उस बिल्डिंग पे, देन हम उस बिल्डिंग को डिजाइन करते हैं। सो I S eight seventy five बताता है कि आपको किस किस तरह के लोड्स आपको बिल्डिंग्स या स्ट्रक्चर्स पे लगने वाले हैं, वो लोड का स्पेसिफिकेशन आपको I S eight seventy five में मिलेगा अदर देन अर्थक्वेक। आपको अर्थक्वेक लोड का स्पेसिफिकेशन I S eight seventy five में नहीं मिलेगा क्योंकि अर्थक्वेक कोड को हम एक सेपरेट कर दिया गया है, ठीक है, एक सेपरेट कोड दे दिया गया अर्थक्वेक लोड के लिए। ओके, सो यहाँ पर अर्थक्वेक लोड को छोड़कर जितने भी लोड होते हैं वो आपको I S eight seventy five में मिलेगा। ओके, जिसका नाम है code of practice for design loads other than earthquakes for buildings and structures. तो इसमें टोटल 5 पार्ट्स हैं। ओके, तो पार्ट 1 जो है वो उसमें इसमें दिया रहता है आपको डेड लोड्स के बारे में, जिसमें आपको वेरियस यूनिट्स वेट्स दिए रहेंगे बिल्डिंग मटेरियल्स के और स्टोर्ड मटेरियल के। तो जो भी डेड लोड किसी भी बिल्डिंग पर आएगा, स्ट्रक्चर पर आएगा, उसके बारे में आपको फॉलो करना पड़ेगा I S eight seventy five part one. Part 2 जो है वो आपको बताता है इम्पोज्ड लोड के बारे में और you can say the live load के बारे में। ओके, सो अगर आपको लाइव लोड की कैलकुलेशन करनी है to, to design a building, तो वो आपको I S eight seventy five part 2 में मिलेगा। देन पार्ट 3 बताता है आपको विंड लोड के बारे में। अगर आपका जो स्ट्रक्चर है वो आपको विंड लोड से भी रेजिस्टेंट बनाना है तो आपको I S eight seventy five part 3 का यूज़ करना पड़ेगा। पार्ट 4 आपको बताता है स्नो लोड्स के बारे में। तो अगर आपका बिल्डिंग जो है उस जगह पर जहाँ पर स्नो पड़ती है तो उसको डिजाइन करने के लिए आपको I S eight seventy five part 4 use करना पड़ेगा। और पार्ट 5 जो है वो आपको स्पेशल लोड के बारे में बताता है और वेरियस लोड कॉम्बिनेशंस के बारे में बताता है। ठीक है, अब जो नेक्स्ट कोड है वो आपका I S one eight nine three. So I S one eight nine three जो है वो आपको बताता है अर्थक्वेक लोड्स के बारे में। जैसा कि मैंने कहा था कि I S eight seventy five आपको अर्थक्वेक लोड को छोड़कर बाकी लोड के बारे में बताता है, बट जो I S one eight nine three है वो आपको अर्थक्वेक लोड के बारे में बताता है। ठीक है, so I S one eight nine three का जो नाम है वो है आपका criteria for earthquake resistant design of structures. Okay, so part 1 जो इसमें टोटल 4 पार्ट्स हैं, सो पार्ट 1 बताता है आपको general provisions of building. So part, जो पार्ट 1 जो है वो बताता है जनरल प्रोविजंस ऑफ बिल्डिंग बताता है।
पार्ट टू जो है वो आपको लिक्विड रिटेनिंग स्ट्रक्चर टैंक के लिए बताता है। अगर आपको कोई टैंक डिजाइन करना है और उसको अर्थक्वेक रेजिस्टेंट टैंक बनाना है तो आपको I S one nine three part two देखना पड़ेगा। पार्ट थ्री जो I S one nine three का वो आपको ब्रिजेस एंड रिटेनिंग वॉल्स के डिजाइन के लिए यूज होता है। पार्ट फोर जो है वो आपका industrial structures like stack like structures जो है उसको डिजाइन करने के लिए हम I S one eight nine three part four को यूज करते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट जो कोड है वो है आपका I S one three nine two zero two thousand sixteen. तो ये भी आपको सिस्मिक कोड को, सिस्मिक कोड ही है जो सिस्मिक लोड को सिस्मिक रेजिस्टेंट डिजाइन बिल्डिंग बनाने के लिए, स्ट्रक्चर बनाने के लिए आपको यूज करना पड़ता है। इसका नाम है ductile design and detailing of reinforced concrete structure subjected to seismic forces code of practice. हम जानते हैं कि डक्टिलिटी जो है वो किसी भी बिल्डिंग में, सिस्मिक रेजिस्टेंट बिल्डिंग में कितना इंपॉर्टेंस रखता है। So to make that building ductile आपको जो है I S one three nine two zero two thousand sixteen को फॉलो करना पड़ेगा, जिसमें कि आपको डक्टाइल डिजाइन के बारे में नॉलेज मिलेगी। आपको उसके गाइडलाइंस के अनुसार ही अपने स्ट्रक्चर्स को डिज़ाइन करना है, जिससे कि आपका स्ट्रक्चर जो है वो सिस्मिक रेजिस्टेंट स्ट्रक्चर बने। नेक्स्ट जो कोड है वो है आपका I S one three nine three five nineteen ninety three, जो है आपका repair and seismic strengthening of buildings guidelines. Okay, so so building का सिस्मिक स्ट्रेंथ आपको बढ़ाना है, रेट्रोफिटिंग करना है, स्ट्रेंथनिंग करना है, उसके लिए जो आपका कोड है वो है आपका I S one three nine three five. Next है आपका I S one three eight two seven, वो है आपका improving earthquake resistance of earthen building. So earthen building को अगर आपको सिस्मिक रेजिस्टेंट बनाना है, उसकी स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, तो उसके लिए आपको I S one three eight two seven को फॉलो करना पड़ेगा। नेक्स्ट है आपका I S one three eight two eight, वो आपको बताता है improving earthquake resistance of low strength masonry structure. अगर आपका जो एग्जिस्टिंग बिल्डिंग है वो लो स्ट्रेंथ मैसनरी बिल्डिंग है तो उसको आपको अर्थक्वेक रेजिस्टेंट बनाने के लिए, उसका अर्थक्वेक रेजिस्टेंट कैपेसिटी इंप्रूव करने के लिए आपको I S one three eight two eight को फॉलो करना पड़ेगा। नेक्स्ट है आपका I S one five nine eight eight two thousand thirteen, वो आपका है seismic evaluation and strengthening of existing reinforced concrete building. So अगर आपको आरसी बिल्डिंग का स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, रेट्रोफिटिंग करना है, सिस्मिक कैपेसिटी बढ़ाना है, तो उसके लिए आपको I S one five nine eight eight को फॉलो करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो है वो कोड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, that is the I S eight hundred two thousand seven. So I S eight hundred जो है वो यूज होता है आपको construction in steel. So code of practice for design general construction in steel. So steel structure अगर आपको डिजाइन करना है, स्टील का कोई मेंबर डिजाइन करना है, तो उसके लिए आपको I S eight hundred two thousand seven है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट कोड है, सभी जगह पूछा जाता है आपको। As a structural engineer you should know about the I S eight hundred two thousand seven. Okay, next जो कोड है वो आपका I S three three seven zero part one two four seven, total चार पार्ट्स हैं टू थाउजेंड नाइन, जो आपको बताता है code of practice for concrete structures for storage of liquid. So liquid store करने के लिए, जैसे कि आपका हो गया टैंक हो गया, अगर टैंक डिजाइन करना है तो उसका कंक्रीट स्ट्रक्चर्स डिजाइन करने के लिए आपको I S three three seven zero part one से फोर आपको आपको फॉलो करना पड़ेगा। ओके।
नेक्स्ट कोड है आपका I S one seven eight six two thousand eight. Okay, so I S one seven eight six जो है वो आपको बताता है high strength deformed steel bars and wires for concrete enforcement. So जो आप डिफॉर्म्स बार, जो स्टील बार्स यूज करते हो कंक्रीट एनफोर्समेंट में, जो वायर्स यूज करते हैं उसके स्पेसिफिकेशन आपको I S one seven eight six में दिए हुए रहेंगे। नेक्स्ट कोड जो है वो अभी बहुत इंपॉर्टेंट है, that is the I S one three four three nineteen eighty. वो है आपका code of practice for pre stress concrete. So pre stress concrete आपको डिजाइन करने के लिए, प्री स्ट्रेस मेंबर्स डिजाइन करने के लिए, प्री स्ट्रक्चर डिजाइन करने के लिए जो कोड है वो आपका I S one three four three है, जो कि आपको बहुत सारे एग्जामिनेशन, बहुत सारे इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। ओके, नेक्स्ट कोड है आपका I S two seven two zero. So I S two seven two zero है वो बताता है आपका method of test for soil. So soil के वेरियस टेस्ट के लिए जो कोड होता है वो होता है आपका I S two seven two zero, जिसमें कि टोटल फोर्टी वन पार्ट्स है। Okay, part one to forty one. Next है आपका I S four three three two. तो I S four three three two बताता है आपको method of test for stabilised soil. So stabilised soil का टेस्ट करने के लिए आपको जो कोड फॉलो करना है वो है आपका I S four three three two, जिसमें कि टोटल टेन पार्ट्स है। नेक्स्ट कोड बोल रहा है आपको है कि I S twelve hundred nineteen seventy six, जिसमें कि बताता है आपको methods of measurement of building and civil engineering works. तो, अ, मेजरमेंट ऑफ बिल्डिंग और सिविल वर्क्स के जो कोड है वो आपका I S twelve hundred nineteen seventy six है। नेक्स्ट कोड हो जाता है आपका I S one four nine eight, जो है आपका classification and identification of soils for general engineering purposes. Next code I S one eight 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 nineteen eighty two, that is the method of load test on soil. So load test जो भी सॉइल पे हम करते हैं उसकी जो टेस्टिंग है वो आपको I S one eight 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 में मिल जाएगा। नेक्स्ट कोड बोल रहा है कि आपका है I S one nine zero five nineteen eighty seven, वो है code of practice for structural use of unreinforced masonry. So unreinforced masonry में स्ट्रक्चरल यूज को आप I S one nine zero five से, अ, देख सकते हैं। Next code I S two one three one nineteen eighty one जो है आपका method of S P T test, standard penetration test for soil. So इस, इस कोड में आपको I S two one three one में एस पी टी टेस्ट के सारे स्टैंडर्ड आपको वहाँ पर, अ, मेंशन होंगे, आपको उसके अकॉर्डिंग आपको एस पी टेस्ट फॉलो करना है इन द सॉइल। आप जानते हैं कि एस पी टेस्ट जो है बहुत, अ, इंपॉर्टेंट टेस्ट है फॉर द सॉइल, जिसमें कि हम, अ, वेरियस सॉइल प्रॉपर्टीज निकालते हैं, S P T N number निकालते हैं, जो S P T N number जो है और भी बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है। तो this is a very important test, it is standard penetration test for soil, जिसको कि हम I S two one three one में, अ, मिलता है इसका स्पेसिफिकेशन। ओके, नेक्स्ट कोड जो है वो आपका I S six four zero three nineteen eighty one, वो है आपका code of practice for determination and of bearing capacity of silo foundation. So silo foundation का बेयरिंग कैपेसिटी निकालने के लिए जो कोड है वो है आपका I S six four zero three. Next code I S two nine seven four, इसमें पार्ट वन टू फाइव है, वो है आपका code of practice for design and construction of machine foundation. So machine foundation का, अ, डिजाइन एंड कंस्ट्रक्शन के लिए जो कोड है वो आपका I S two nine seven four है।
Next is I S seven S P seven two thousand sixteen part six और सेक्शन फोर जो है इसका वो है आपका national building code of India. इसमें पार्ट सिक्स जो है वो आपका स्ट्रक्चरल डिजाइन को बताता है और सेक्शन फोर जो है वो आपको मैसनरी को बताता है। Then I S two eight zero nine nineteen seventy two, so I S two eight nine zero और two eight zero nine nineteen seventy two जो है वो आपका है glossary of terms and symbols related to soil engineering. Okay, so जो सॉइल इंजीनियरिंग के रिलेटेड जो भी सिम्बॉल्स हैं, जो भी टर्म्स हैं, वो आपको I S two eight zero nine में मिल जाएंगे। Then I S two eight one zero ये आपको होता है glossary of terms related to soil dynamics. तो सॉइल डायनामिक्स रिलेटेड जो भी टर्म्स हैं वो आपको I S two eight one zero में मिल जाएंगे। Then the I R C five two thousand fifteen, that is the standard specification of and code of practice for road bridges. So इसमें सेक्शन वन जो है वो जनरल फीचर्स ऑफ डिजाइन बताता है और I R C six two thousand seventeen जो है standard specification and code of practice for road bridges का सेक्शन टू आपको लोड्स एंड लोड कॉम्बिनेशन बताता है। चलिए अगले कोड पे चलते हैं। अगला कोड जो है वो है आपका I R C one one two two thousand eleven जो है आपका code of practice for concrete road bridges. Next जो कोड है वो है ब्रिज रूल्स नाइनटीन सिक्सटी फोर। ये आपका इंडियन स्टैंडर्ड नहीं है, ये आपका मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज का कोड है। ओके, ये रेलवे अपना कोड, अपना पर्सनल खुद कोड बनाया है जो कि जिसका कि नाम है rules specifying the loads for design of super structure and sub structure of bridges for the assessment of the strength of existing bridges. Okay, so actually क्या है कि ये कोड जो बनाया गया है इसमें जितने भी जो ब्रिज बनते हैं रेलवे के वो जनरली ऑलरेडी मेंशन होते हैं कि उसका स्पान कितना होगा, उसका लोड, आज अगर आप सब स्ट्रक्चर डिजाइन करें तो उस पर लोड कितना आएगा, आपको वही लोड कैलकुलेट करना है, आपको कोई अपने से खुद से डिजाइन नहीं करना है जहाँ पर जरूरत नहीं है। तो एक सेटअप अगर आपने देखा हो कि जो ट्रस ब्रिज जहाँ से ट्रेन गुजरती है वो सारे ट्रस जो होते हैं वो लगभग सब सेम होते हैं सभी जगह पर, उसके सारे स्पेसिफिकेशन सेम होते हैं, उसके लेंथ सेम होती है, उसका हाइट सेम होता है, उसके सारे जो मेंबर्स के जो होते हैं वो सब सेम होते हैं। सो वो सारा जो मेंशन है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का वो अपना अपना कोड है, डेट is कहलाता है आपका ब्रिज रूल्स नाइनटीन सिक्सटी फोर। ठीक है, नेक्स्ट है आपका I R C one three, I R C thirty eight nineteen eighty eight, ये आपका guidelines for design of horizontal curves for highway and design tables. Then है आपका I S two sixty nine nineteen eighty nine, ये आपका specification for ordinary Portland cement thirty three grade. तो थर्टी थ्री ग्रेड सीमेंट का जो ओ पी सी का जो स्पेसिफिकेशन है वो आपको I S two sixty nine nineteen eighty nine में मिल जाएगा। देन आपका I S eight one one two nineteen eighty nine, ये आपका specification of forty three grade O P C ordinary Portland cement. So forty three grade जो ओ पी सी है उसका स्पेसिफिकेशन आपको I S eight one one two में मिल जाएगा। नेक्स्ट है आपका fifty three ordinary Portland cement grade ordinary Portland cement, ये आपको मिलेगा I S one two two six nine nineteen eighty seven में। चलिए नेक्स्ट कोड है आपका I S three eighty three nineteen seventy, that is the specification for coarse and fine aggregates from natural sources of for concrete. Then I S four five five nineteen eighty nine, that is the specification for Portland slag cement. Then I S four five six nine, uh, four five seven, uh, nineteen fifty seven, जो आपका code of practice for general construction of plain and reinforced concrete for dams and massive structure. So dams and massive structure जो भी सीमेंट आपको कंक्रीट, कंक्रीट आपको यूज करना है वो आपको I S four seven four five seven nineteen fifty seven में मिल जाएगा। ओके, नेक्स्ट है आपका I S five one six nineteen fifty nine, वो आपका method for test for the strength of concrete. So strength of concrete निकालने जो भी टेस्ट है वो आपको I S five one six में दिए हुए रहेंगे। I S six fifty nine twenty one वो आपका specification for standard sand for testing of cement. Then the I S one one nine nine nineteen fifty nine ये method of sampling and analysis of concrete. Then I S one three four four nineteen eighty one ये आपका specification for calcite clay pozzolana के लिए। नेक्स्ट आपका I S one four eight nine nineteen one specification for Portland pozzolana cement. So Portland pozzolana cement में दो पार्ट है, पार्ट वन बताता है fly ash based, part two बताता है कैल्साइट क्ले बेस्ड, जो पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट है उसका स्पेसिफिकेशन आपको दिया रहेगा। Next is I S one seven two seven nineteen sixty nine sixty seven जो आपका method for of test for pozzolanic materials. Then I S two three eight six nineteen sixty three वो आपका method of test for aggregates of concrete, जिसमें कि टोटल पार्ट वन से एट आठ पार्ट है, जो कि आपको टेस्ट जो है वो बताएगा एग्रीगेट का जो भी टेस्ट होगा फॉर कंक्रीट वो आपको I S two three eight six में दिया रहेगा। Then I S two four three zero ये बताता है आपको methods for sampling of aggregates of concrete. So sampling करने के जो एग्रीगेट जो कंक्रीट होता है उसको हम इस I S two four three zero में मिलेगा। Then I S two five zero two code of practice for bending and fixing of bars for reinforcement concrete reinforcement. Then I S two six four three three integral waterproofing compounds for cement mortar and concrete. Then I S two seven seven zero part one nineteen sixty seven, it is methods for testing bond in R C. Part one जो है आपको पुल आउट टेस्ट के बारे में बताता है। Then I S three zero eight five nineteen sixty five method of testing for permeability of cement mortar and concrete. Then I S three four six six nineteen eighty eight that is the specification for masonry cement. Then I S three five three five nineteen eighty six वो आपका method of sampling hydraulic cement. Then I S three five five eight eighteen ninety three nineteen eighty three ये आपका code of practice for use of immersion vibrator. तो ये जो कोड्स हैं ये आपको आ, सारे कोर्स में इंपॉर्टेंट जो कोड्स हैं टॉप फिफ्टी कोर्स civil engineering में यूज हैं उनको हम डिस्कस कर चुके हैं। तो ये जो कोर्स आपको बहुत सारे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बहुत सारे इंटरव्यू में पूछे जाएंगे और आपको एज ए civil engineer भी इस कोर्स क्या क्या बताता है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सो आज की वीडियो में यहीं तक रखते हैं। सो इसके आगे क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे और इसके आगे अगर कोड कुछ अच्छे कोड मिलेंगे तो हम इसको आपको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। So thank you very much for watching guys, thank you.